Hello and welcome to my channel. मैं मोहम्मद Mudassir Alam. घड़ी पर रात के साढ़े आठ बज चुके हैं। आप सबकी आदत मेरी आदत, लाइव सेशन का टाइम है। हर दिन मैं लाइव सेशन आता था पिछले दो से तीन महीने से और आपसे लगातार बातें करता था। कोई ऐसा दिन नहीं गुजरा शायद जिसमें मैंने आपसे लाइव बातें नहीं की हूँ। तो जब आप लाइव नहीं आया हूँ तो ये वीडियो है, ये वीडियो, वीडियो एक्सक्लूसिव है जिसमें मैं कुछ जानकारी ऐसी दूंगा जो कि आपको दूसरे वीडियोस में नहीं मिलेगी, इसलिए आप वीडियो को आखिर तक देखिएगा। वो लोग जो ज्वाइन किए हैं इस वीडियो को प्रीमियर में, उन सबको, आप सबको बहुत बहुत बधाई, मुबारकबाद, कॉन्ग्रेचुलेशंस और thank you कि आपने ज्वाइन किया है इस वीडियो को देखने के लिए। तो मैं कुछ डाउट्स क्लियर करूंगा यहाँ पर, आप ध्यान से वीडियो को आखिर तक देखिएगा और वीडियो को देखने के साथ साथ इसे लाइक करिएगा, दूसरों से शेयर कीजिए। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल के आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि कोई भी लेटेस्ट अपडेट मैं इस चैनल पर अपलोड करूँ तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपको सही समय तक मिले। और हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, इस चैनल के मेंबर बन जाए और तीस हज़ार लोगों की फैमिली के परमानेंट मेंबर बने। तो आज कुछ अपडेट्स हैं, कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। पहली अपडेट, पहली जानकारी centraluniversityofsouthbihar, दक्षिण बिहार केंद्र विश्वविद्यालय के रिगार्डिंग है। जैसा कि आप सबको पता है कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ सितंबर को लास्ट डेट ऑफ एडमिशन थी। ट्वेंटी नाइन को कुछ कोर्सेज के लिए स्पॉट एडमिशन भी हुआ था, उसमें से कुछ लोगों ने पैसे भी जमा किए थे, लेकिन लिस्ट जारी नहीं की गई थी। इसके अलावा वो लोग जिनका नाम वेटिंग लिस्ट में है, अब उनका क्या होगा, ये बिल्कुल बहुत बड़ा सा सवाल है कि क्या होगा उनका आगे। तो मैं आगे आगे आपको बताने जा रहा हूँ कि क्या होगा उनका आगे। ऐसे लोग जिनका एडमिशन कंफर्म हो चुका था फिफ्थ राउंड सिक्स राउंड तक और उनके नाम आ चुके थे, ऑलरेडी वो क्लासेस कर रहे हैं। लेकिन ऐसे लोग जिनका नाम वेटिंग लिस्ट में रह गया था और उन्होंने दिल पे पत्थर रखकर काफ़ी इंतज़ार करते हुए लास्ट मिनट तक ये सोचा शायद मेरा एडमिशन कंफर्म हो जाए। और मैंने भी आपको बार बार बोला था कि आप वेटिंग लिस्ट में हैं तो admission please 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 cancel मत कीजिएगा, क्योंकि कोई फ़ायदा है नहीं। वेटिंग लिस्ट वालों को ऐसे भी फुल रिफंड हो जाता है। तो ऐसे लोग जिन लोगों का, कुछ लोगों का नाम वेटिंग लिस्ट में था, कुछ लोगों के एडमिशन कंफर्म होंगे। जी हाँ, कुछ लोगों के एडमिशन कंफर्म हो गए। आपको बस ये करना है कि एडमिशन विड्रॉ नहीं करना है। ऐसा कंफर्मेशन हो सकता है कि आपको आने वाले अक्टूबर तीन या चार तारीख तक, ट्यूसडे या वेडनेसडे तक एक लिस्ट आएगी, तो हो सकता है कि आपका नाम कंफर्म लिस्ट में हो। इसलिए आप हड़बड़ाहट में आज या कल जाकर एडमिशन विड्रॉ बिल्कुल मत कीजिए। इसलिए मत कीजिए कि हो सकता है कि आपका एडमिशन कंफर्म हो जाए। जैसे कि एमएससी मैथमेटिक्स की बात करूं तो सनी शाहिद ने अट्ठाईस सितंबर को एडमिशन विड्रॉ किया है। उसके बाद वेटिंग नंबर दो या तीन पर दो जो थे लोग, हो सकता है अगर सीट खाली हो तो उनका कंफर्म हो सकता है। जैसे कि अरिहंत सानू जिनको बोलते हैं यादव जी, वो अभी वेटिंग में तो हो सकता है उनका कंफर्म हो जाए। इसी तरह के कुछ और केसेस हैं अलग अलग कोर्सेज में, जो लोग वेटिंग में थे उनमें से कई लोगों के एडमिशन कंफर्म होंगे और वो लिस्ट आएगी।
तीन अक्टूबर या चार अक्टूबर को, क्योंकि आज छुट्टी है, कल एक अक्टूबर को भी छुट्टी है, दो अक्टूबर गांधी जयंती, तो तीन अक्टूबर को यूनिवर्सिटी खुलेगी, तो तीन अक्टूबर के शाम या चार तक हो सकता है एक लिस्ट आए, उसमें आपका नाम कंफर्म हो सकता है। तो आपको मैं फिल वार्निंग दे रहा हूँ कि आप एडमिशन को बिल्कुल विड्रॉ मत कीजिए। अब अगला सवाल है कि वो लोग जिन लोगों ने स्पॉट एडमिशन लिया था उनका क्या होगा? उनका भी नाम उस लिस्ट में, जो लिस्ट जारी होगी तीन या चार अक्टूबर को, उस लिस्ट में जो उन लोगों ने स्पॉट एडमिशन लिया था उसमें मेरिट बनेगी। और तो मेरिट में जिनका नाम ऊपर होगा उन लोगों का नाम कंफर्म लिस्ट में आएगा, और जिन लोगों का कंफर्म नहीं होगा उनके एडमिशन को कैंसिल करके उनके पैसे वापस कर दिए जाएंगे, full refund without any deduction. तो ये उन लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन थी जो वेटिंग लिस्ट में अभी तक है, इंतज़ार कर रहे हैं, जिन्होंने अपने से एडमिशन कैंसिलेशन नहीं करवाया है, या वो लोग जिन्होंने स्पॉट राउंड में एडमिशन लिया था। अब दूसरे टॉपिक पे आते हैं। एक टॉपिक है कि हॉस्टल के बारे में जो लोगों ने एडमिशन ले लिया है, जिन लोगों ने central university of south Bihar में, कि आगे क्या होगा। गर्ल्स के लिए मैं कह रहा हूँ एक्सक्लूसिवली, मेरे पास जहाँ तक जानकारी आई है कि गर्ल्स हॉस्टल में अभी भी सीट्स हैं, तो जिन लोगों के नाम अभी भी नहीं आए हैं वो डायरेक्टली डीएसडब्ल्यू ऑफिस जाएं, एप्लीकेशन दें और उनसे बात करके अपना अलॉटमेंट करवाएं, क्योंकि अभी भी सीट्स वैकेंट हैं। बॉयज़ के लिए हालांकि ज़्यादा सीट्स वैकेंट नहीं है, बॉयज़ भी डीएसडब्ल्यू ऑफिस जा सकते हैं, पता कर सकते हैं अगर कोई वैकेंसी है तो वो जाकर एडमिशन अपने स्लिप को दिखाकर एप्लीकेशन देकर अलॉटमेंट ले सकते हैं। इसके अलावा दो तीन बातें और, जैसा कि आपको पता हो या नहीं पता हो कि यूनिवर्सिटी में 19 अक्टूबर को कॉन्वोकेशन होने जा रहा है। इस कॉन्वोकेशन में वो लोग जो लोगों ने पढ़ाई की है पहले, उनको डिग्री दी जाएगी। ये कॉन्वोकेशन यूनिवर्सिटी के इतिहास हिस्ट्री में तीसरी बार हो रहा है, ये तीसरा कॉन्वोकेशन है, तो ये भी खुशी का लम्हा है। वो लोग जिन लोगों ने एडमिशन लिया है उन लोगों के आते ही कॉन्वोकेशन हो रहा है, तो हो सकता है कि आपको भी उस कॉन्वोकेशन को देखने का मौका मिले। हालांकि आपको वेन्यू पे तो नहीं जाने दिया जाएगा, लेकिन जो ऑनलाइन मीडियम से हो सकता है कि आप उस कॉन्वोकेशन को देख सकते हैं। कॉन्वोकेशन के चीफ गेस्ट हैं honourable president of India Shrimati Draupadi Murmu. तो ये सारे अपडेट्स थे central university of south Bihar के। इसके अलावा मैंने एक अपडेट पिछले वीडियो में भी दिया था कि वो लोग जिन्होंने एडमिशन विड्रॉ करा लिया है पहले, उनके रिफंड नवंबर के महीने में आएंगे। नवंबर के महीने के बाद ही आपको पैसे मिलेंगे और पैसे उस अकाउंट में आएंगे जिस अकाउंट से आपने फ़ी पेमेंट किया था। उसके अलावा किसी और अकाउंट में पैसे नहीं आएंगे। तो आपने जिनके भी अकाउंट से पेमेंट किया, चाहे आपने किया हो, अपने रिश्तेदार के अकाउंट से पेमेंट किया हो, या किसी साइबर कैफ़े वाले से किया हो, किसी दोस्त के अकाउंट से किया हो, उनको इन्फॉर्म कर दीजिए कि पैसे आएँ तो वो आपको इन्फॉर्म कर दें।
साथ ही साथ जिन लोगों ने पहले एडमिशन विड्रॉ नहीं किया है, जिनका कंफर्म एडमिशन था, अगर अब वो विड्रॉ करेंगे तो उनकी फ़ी डिडक्ट होगी, उसके बाद ही पैसे वापस आएंगे। तो ये कुछ चीज़ें थी जो कि मैंने कहा कि आपको मैं बता दूं, क्योंकि आपके सवाल आ रहे हैं, लगातार आ रहे हैं। और एक आखिरी चीज़ और कि अब कोई फ्रेश एडमिशन यूनिवर्सिटी में किसी भी हालत में नहीं होगी, भले ही सीट खाली रह जाए, भले ही कोई एडमिशन विड्रॉ करें, अब आपको अगले साल तक का इंतज़ार करना पड़ेगा। और फ़िलहाल अगर आप कोशिश कर सकते हैं तो कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हो सकती है जहाँ पे अभी भी एडमिशन ओपन हो, तो आपको थोड़ी सी मेहनत करनी होगी। CUET की लिस्ट देखें, यूनिवर्सिटीज़ के नाम देखें, उनकी वेबसाइट पर जाएं। हो सकता है कि कुछ यूनिवर्सिटीज़ में अभी भी स्पॉट राउंड चल रहा हो और आपको आपको आखिरी आखिरी मौके पर वो मौका आपको मिल जाए, वो चांस आप ग्रैब कर लें। तो ये लाइव सेशन की जगह ये वीडियो था, मैंने इसलिए इस वीडियो को आप सबके लिए प्रस्तुत किया, लाया कि आपको जो सूनापन लग रहा है, जो आप बात करने के हैबिचुअल हो चुके थे, वो ना लगे और आप मेरे साथ जुड़े रहें। कल मैं फिर पॉसिबल होगा तो किसी और टॉपिक पर साढ़े आठ बजे ही एक वीडियो लॉन्च करूँगा, जिसे आप ज़रूर देखिएगा। हमेशा की तरह आप सबको बेस्ट विशेष, शब खैर, शुभ रात्रि, गुड नाइट, जय हिंद।